दिल्ली दे कथित श्राब कोटाला मामले दे वेच दिल्ली दे मुख मंत्रिय ते आमाद्मी पार्टी दे कौमी कर्मीनर अर्विंद केजरी वाल कल एडी दे पे जे समना ते एडी मुरे पेशन नहीं होई इस दी बजाए केज़ी वाल ने एक चिठी लेके एडी दे नोटिस नो गैर कानूनी ते स्यासतों प्रेरित दस्या ते नारी नोटिस वापस लेंदी मांग कीती यानि के अर्विंद केज़ी वाल ने एडी दे समना ते दफ्तर मुरे पेश होन तो इनकार कार दता ते सूतर दास देने के एडी वलों होन आमाद्मी पार्टी दे सुप्रीमों नो ताजा समन जारी किते जा सकते ने अर्विंद केज़ी वाल ने कल एवी सपष्ट कर दता सी के ओ रोडशोली मादपरदेश दे सिंग रॉली जा रहे ने ते पहला तो ही एडी तैक कीती होई सी इस मौके मुख मंतरी पगवंतमान भी ओना देनार मौजूद रहे आबाद मी पार्टी ने भी दावा किता के पार्टी सुप्रीमों नो सियास्ती साजिश तहत समन पे जिगे ने विरुदी तरह दे आगवानों मित के निशाना बनाया जारे है इस दोराने भी पता लगया कि एडी ने मनी लॉंडरिंग दी जाज नू लेके काल देली दे कैबनेट मंतरी ते आप लीडर राजकुमार अनांद ते कुछ होर ना दे टिकाने ते भी छापे मारे एडी दिया टीमा नार सी आर पी अफ दिया टीमा भी मौजूद सान ते काल राजली दे वेचे चोन डेली नू संबदन कर देया अरवन केजरिवाल ने दावाह किता के पिछले कुछ दिना तो उना नू गिर्फ्तार करनीए ता हमकियांद दें जारीयांने केंदे हो मैं नो गिर्फतार कर सकते ने पर मेरी सोच नो गिर्फतार नहीं कर सकते देश पर चेफेले लखाते क्रोडा के जिवाला नो की में गिर्फतार करेंगे उना फिर दावा कीता कियाम आदमी पार्टी कटर एमानदार है पूरे देश में इनकी सरकार है कुछ काम किया इन्होंने आट साल में मध्य परदेश में 15 साल से इनकी सरकार है गुजरात में 30 साल से इनकी सरकार है ना सुझ कुछ करते ना दूसरों को कुछ करने देते अब ये धमकी दे रहा है पिछले कुछ दिनों से मैं देख रहा हूँ दिल्ली के अंदर रोज खड़ो के धमकी दे रहा है केजरी वाल को गिरफतार करेंगे केजरी वाल को गिरफतार करेंगे केजरी वाल के शरीर को तो गिरफतार करोगे केजरीवाल की सोच को कैसे गिरफतार करोगे इस एक केजरीवाल को तो गिरफतार करोगे हजारों लाखों करोडों केजरीवालों को कैसे गिरफतार करोगे जो पूरे देश में फैल गए तो दोस्तों यह हमें गिरफतार कर ले कोई फरक नहीं पड़ता केजरीवाल जेल जान हैं एक गवाव जो जाएक मुल्सम वजो एवी इडी नुस पस्ट करना जाहिए आज दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद किज्रिवाल जी को इडी ने संबन किया था मुख्यमंत्री जी ने इडी को पत्र लेके बताया है और कुछ बातें बहुत जरूरी उन्होंने रिखांकित की हैं पहला इडी के संबन में ये कहीं साफ नहीं हो रहा कि वो अर्विंद केज्रिवाल जी को किस हैसियत में बुला रहे हैं संब्द की हैसियत से बुला रहे हैं गवा की हैसियत से बुला रहे हैं ये जानबूच के इसको साफ नहीं किया जा रहा है वो साफ करे इडी दूसरा अर्विंद केजरिवाल जी को दिल्ली के मुख्यमंत्री होने के नाते बुलाए जा रहा है आम आदमी पार्टी के कन्वीनर होने के नाते बुलाए जा रहा है या as an individual अर्विंद केजरिवाल करके बुलाए जा रहा है ये ED ने अपने समन में साफ नहीं किया, ED इसको साफ करें आज जदो साड़ा संगर शरांगर ले आ रहे है ता केजरीवाल नूँ जेल जान डारस्ता उन लग पया इसदर में दिल्ली दे विच्च केजरीवाल खिलाफ पोस्टर भी लाए जा रहे हैं जनत लिखिया केजरीवाल सच बोलो श्राब कोटा ले ते अपना मूँ खोलो हटाउन दी मांग कर रहे हैं पंजाब कॉंगरस दे नवजोत सिंग सिद्धू ने कल पटे आड़ा च आपने कार पत्रकार मिलनी की थी अधे इल्जाम लाया के अर्विंद के जिवाल ने श्राबनीती नार पंजाब दा वड़ा नुकसान की था केंदे दिली च्फेल हो चुकी श्राबनीती पंजाब दे थोपी गई है इस करके पंजाब च ठेके दारांदार राज छोन करके वड़े कुटाले हो रहे हैं ते ये कुटाले कोई छोटे नहीं बलके 4,000 करोड तो वद देहान इस नीती राही सिरकार नुका अटमालिया मि पंजाब खबत वद्ध हों दे बावजूद वी मामुली पैसा शिराब मालिये तो कमा रहे हैं उना क्या के लवन लाइसेंस सब तो बड़ी ठंगी है तेस ठंगी नो बड़ी करनली सूपर लवन लाइसेंस जारी कर देते ने ते पांच तो बारा फेस्टी कमिशन करके ठे जाया जा रहे हैं रहे हैं रातो रात रात है रियल स्टेट से ठेक है ठक है फुड़ चुकले अलवन लिसांस अशूर्ड मॉन अशूर्ड प्रॉफित है 9000 क्रोड दे बारा परसेंट रालो के ना हो गया है